Hello everyone, welcome back to my channel Manjil Tak. Friends, इस वीडियो में हम देखेंगे Ssc mts exam 2022 के 6 जुलाई के सभी शिफ्ट के क्वेश्चंस। क्वेश्चन है कि फीफा वर्ल्ड कप 2022 का आयोजन कौन से देश में होगा? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है कतर, दोहा। दोहा में जो है फीफा वर्ल्ड कप 2022 का आयोजन किया जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि टोक्यो ओलंपिक 2020 में किस खिलाड़ी ने भाला फेंक में स्वर्ण पदक जीता? तो फ्रेंड्स नीरज चोपड़ा जो हैं ये टोक्यो ओलंपिक 2020 में भाला फेंक में स्वर्ण पदक जीता। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि सुंदरी का पेड़ किस प्रकार के डेल्टा में पाया जाता है? तो गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा में जो है सुंदरी का पेड़ पाया जाता है। और ये जो सुंदरी का पेड़ है किस प्रकार के वन में पाया जाता है? तो ये ज्वारीय प्रकार के वन में पाया जाता है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि अकबर के राजस्व मंत्री कौन थे? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है राजा टोडरमल। अकबर के राजस्व मंत्री थे टोडरमल। अगला क्वेश्चन पूछा गया कि भूटान की राजधानी क्या है? तो फ्रेंड्स भूटान की राजधानी है थिम्पू और इसकी मुद्रा है नगलत्रम। भूटान के प्रधानमंत्री हैं लोटे शेरिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि रविशंकर जिनका 2012 में निधन हो गया था उनको ग्रैमी अवार्ड कब मिला था? तो रविशंकर को उनकी मृत्यु के दो महीने बाद ग्रैमी अवार्ड दिया गया था। ग्रैमी अवार्ड प्राप्त करने वाले ये पहले भारतीय थे और इनका जो संबंध है वो सितार वादक से है। दिसंबर 2012 में इनका निधन हुआ तो दो महीने बाद यानी कि 2013 में इनको ग्रैमी अवार्ड दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि भारतीय संविधान में मौलिक अधिकार को किस देश से लिया गया है? तो इसका राइट आंसर है अमेरिका। नेक्स्ट था कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का आयोजन कहाँ पर हुआ था? तो फ्रेंड्स टी ट्वेंटी का जो वर्ल्ड कप है इसका आयोजन संयुक्त अरब अमीरात और ओमान में हुआ था और इसको ऑस्ट्रेलिया ने जीता था। किसको हराकर? न्यूजीलैंड को हराकर। नेक्स्ट क्वेश्चन नृत्य से पूछा गया था कि सतारिया नृत्य किस राज्य से संबंधित है? तो फ्रेंड्स सतारिया नृत्य जो है वो असम राज्य से संबंधित है। भारत में कुल आठ शास्त्रीय नृत्य हैं। कथक ये उत्तर पश्चिम और मध्य भारत का नृत्य है, जैसे कि उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश। कथकली जो है वो केरल का शास्त्रीय नृत्य है। कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य है। उड़ीसी जो है वो उड़ीसा का, मणिपुरी जो है वो मणिपुर राज्य का शास्त्रीय नृत्य है। इसके अलावा मोहिनी अट्टम जो है वो केरल का है। सतारिया जो है असम का है। भरतनाट्यम जो है वो तमिलनाडु का शास्त्रीय नृत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि बंगाल की खाड़ी में कौन सी नदी गिरती है? ऑप्शन में आपके थे नर्मदा, ताप्ती, माही और गोदावरी। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा गोदावरी। गोदावरी नदी जो है वो बंगाल की खाड़ी में गिरती है, बाकी जो है ये सभी अरब सागर में गिरते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि इतिहास में ऐसी पहली महिला कौन थी जो राज्यसभा के लिए नामित की गई थी? तो इसका राइट आंसर है रुक्मणी देवी अरुंडेल। ये भरतनाट्यम नृत्य भी करती हैं।
आपसे पूछा जा सकता है कि राज्यसभा के लिए चुनी गई पहली महिला कौन थी? तो वो थी वायलेट हरी एल्वा। ध्यान दीजिएगा, ये नामित महिला थी रुक्मणी देवी, सबसे पहली महिला जो है राज्यसभा के लिए नामित वो थी रुक्मणी देवी अरुंडेल। तथा सबसे पहले चुनी गई पहली महिला जो थी वो वायलेट हरी एल्वा थी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कि भारत में एक रुपये के नोट कौन जारी करता है? तो इसका राइट आंसर है वित्त मंत्रालय। एक रुपये के नोट को वित्त मंत्रालय जारी करता है। इसके अलावा बाकी सभी नोट को आरबीआई जारी करता है। तो आरबीआई की जो स्थापना है वो एक अप्रैल 1935 को हुआ था। इसका मुख्यालय मुंबई में है और वर्तमान में आरबीआई के गवर्नर है शक्तिकांत दास। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि कौन सी ग्रंथि पित्त रस का स्राव करती है? तो यकृत ग्रंथि जो है वो पित्त रस का स्राव करती है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि बोनालू त्यौहार किस राज्य में मनाया जाता है? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है तेलंगाना। बोनालू त्यौहार जो है वो तेलंगाना राज्य में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि निम्नलिखित में से किसकी परमाणु त्रिज्या सबसे बड़ी होती है? ऑप्शन में थे आपके नाइट्रोजन, कार्बन, लिथियम, बेरिलियम। तो इसका राइट आंसर होगा लिथियम। ध्यान दीजिएगा, आवर्त सारणी में आवर्त में दाएं से बाएं जाने पर परमाणु त्रिज्या जो है वो बढ़ती है। दाएं से बाएं जाने पर परमाणु त्रिज्या जो बढ़ती है। यहाँ पे हाइड्रोजन होगा, यहाँ पे हीलियम, हाइड्रोजन, हीलियम, लिथियम, इसके बाद बेरिलियम। तो यहाँ पे देखिएगा आपका सबसे बाएं में जो है वो लिथियम है। इसका मतलब लिथियम का जो परमाणु त्रिज्या है वो सबसे ज़्यादा है। इसका राइट आंसर होगा लिथियम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन था कि किसी राज्य की विधानसभा में अधिकतम कितनी सीट हो सकती है? तो विधानसभा में अधिकतम 500 सीट हो सकती है। अगर बात करें न्यूनतम सीट की तो न्यूनतम 60 सीट हो सकती है। अब हम देखते हैं सेकंड शिफ्ट के क्वेश्चंस। सेकंड शिफ्ट में क्वेश्चन पूछा गया कि निम्नलिखित तुगलक वंश के शासकों को कालक्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो तुगलक वंश का जो कार्यकाल था वो 1320 ईस्वी से लेकर तेरह सौ अट्ठानवे ईस्वी तक था। तो सबसे पहले गयासुद्दीन तुगलक जो थे वो तुगलक वंश के संस्थापक थे। उसके बाद मोहम्मद बिन तुगलक, उसके बाद फिरोज तुगलक और लास्ट में नसीरुद्दीन महमूद तुगलक ने तुगलक वंश को शासन किया। ध्यान दीजिएगा, सबसे पहले गयासुद्दीन तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक, उसके बाद फिरोज तुगलक और लास्ट में नासिरुद्दीन मोहम्मद तुगलक। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि लघु हिमालय और शिवालिक हिमालय के बीच के घाटियों को उत्तराखंड में क्या कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर होगा दून या फिर द्वार, जैसे कि देहरादून, हरिद्वार। तो इसका राइट आंसर होगा दून या द्वार। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि विशाल स्नानागार किस सभ्यता से संबंधित है? तो फ्रेंड्स विशाल स्नानागार जो है वो मोहन जोदड़ो में मिला और ये हड़प्पा सभ्यता से संबंधित है। नेक्स्ट था कि चींटी के डंक में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो फ्रेंड्स चींटी के डंक में फार्मिक अम्ल पाया जाता है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि 2011 की जनगणना के अनुसार किस राज्य का लिंगानुपात जो है सबसे ज़्यादा था?
तो 2011 की जनगणना के अनुसार केरल राज्य का जो लिंगानुपात था वो सबसे ज़्यादा था। ध्यान दीजिएगा, वर्तमान में भारत में सबसे कम लिंगानुपात वाला राज्य जो है वो हरियाणा है, आपसे पूछा जा सकता है नेक्स्ट शिफ्ट में, जहां पर लिंगानुपात में केवल आठ सौ उन्यासी महिला है, जबकि सबसे अधिक लिंगानुपात जो है वो केरल राज्य का है। तो इसका राइट आंसर होगा केरल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि सहाय योजना किस राज्य में लागू हुआ, किस राज्य में शुभारंभ किया गया सहाय योजना को? तो ध्यान दीजिएगा, 15 दिसंबर 2021 को झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने खेल और खेल प्रतिभा को बढ़ावा देने के उद्देश्य से कोल्हान की धरा से सहाय योजना का शुभारंभ किया। कहाँ पे हुआ? झारखंड में। किसने किया? मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने। सहाय का फुल फॉर्म क्या होता है? Sports action towards harnessing aspiration of youths. देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि शिक्षा के अधिकार को कौन से संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया? तो छियासीवें संविधान संशोधन 2001 के द्वारा शिक्षा के अधिकार को जोड़ा गया। ये आपका ग्यारहवां मौलिक अधिकार है। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी किस टीम ने जीता? तो ध्यान दीजिएगा, सैयद अश्ताक सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी जो है तमिलनाडु ने जीता। क्वेश्चन में पूछा गया था आपके कि विजय हजारे ट्रॉफी 2021 का विनर कौन था? तो इसका राइट आंसर था तमिलनाडु, और रनर जो था वो हिमाचल प्रदेश था। तो ये आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है, बाकी रनर आपको ध्यान देना है। और सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी किस टीम ने जीता? तमिलनाडु ने। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि वायुसेना के नए प्रमुख कौन बने हैं? तो वायुसेना के नए प्रमुख हैं बी आर चौधरी। किसके स्थान पर? आर के एस भदौरिया की स्थान पर। अगला क्वेश्चन था कि वेटिंग फॉर ए वीजा किसकी आत्मकथा है? तो ये डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की आत्मकथा है, waiting for a visa. Madhavi Mudgal किस नृत्य से संबंधित हैं? तो ये जो है ओडिसी नृत्य से संबंधित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि बाल विवाह निषेध अधिनियम कब लागू हुआ? तो बाल विवाह निषेध अधिनियम जो है वो 2006 में लागू हुआ। ध्यान दीजिएगा, बाल विवाह निषेध अधिनियम 2006 भारत का एक अधिनियम है जो 1 नवंबर 2007 से लागू हुआ। ध्यान दीजिएगा, 1 नवंबर 2007 से ये जो अधिनियम है बाल विवाह निषेध अधिनियम, इसे लागू किया गया। इसके अनुसार जो है बाल विवाह वह जिसमें लड़के की उम्र 21 वर्ष से कम और लड़की की उम्र 18 वर्ष से कम हो, तो उसे हम बाल विवाह बोल सकते हैं। ऐसे विवाह को बाल विवाह निषेध अधिनियम 2006 के द्वारा प्रतिबंधित किया गया है। अगला क्वेश्चन था कि कोलेरू झील कहाँ पर स्थित है? तो फ्रेंड्स, कोलेरू झील जो है एक मीठे पानी की झील है और ये आंध्र प्रदेश के कृष्णा जिले में स्थित है। एक अंडाकार छिछली झील है। वर्षा ऋतु में इसका क्षेत्रफल जो है 160 वर्ग किलोमीटर हो जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन था कि सत्यशोधक समाज की स्थापना किसने की? तो ज्योतिबा फूले ने सत्यशोधक समाज की स्थापना की। सत्यशोधक का अर्थ होता है सत्य अर्थात सच की खोज करने वाला समाज। 24 सितंबर सन अठारह सौ तिहत्तर में ज्योतिबा फूले द्वारा स्थापित एक पंथ है। यह एक छोटे से समूह के रूप में शुरू हुआ और इसका उद्देश्य शूद्र एवं अस्पृश्य जात के लोगों को विमुक्त करना था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया शिफ्ट थ्री में। इसके आगे हम लोग शिफ्ट थ्री के क्वेश्चंस देखेंगे। अगर अभी तक मेरे इस चैनल को आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि आने वाले सभी शिफ्ट के क्वेश्चंस आपको मिल सकें। आईसीसी 2011 के वर्ल्ड कप में शुभंकर क्या था? तो उसका शुभंकर जो था वो था स्टम्पी, और ये हाथी की तरह दिखता है, तो इसका राइट आंसर होगा हाथी। ऑप्शन में आपके थे शेर, चीता, बाघ, हाथी, तो इसका राइट आंसर होगा हाथी। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि निम्नलिखित में से औरंगजेब ने कौन सी इमारत बनवाया था? तो इसका राइट आंसर होगा मोती मस्जिद। यहाँ पे ऑप्शन में ताजमहल, लाल किला और कुतुब मीनार है। ताजमहल को शाहजहां ने, लाल किला को शाहजहां ने और कुतुब मीनार को कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनवाया था। औरंगजेब के द्वारा बनवाए गए अन्य इमारत इस प्रकार से हैं। औरंगजेब ने सोलह सौ तिहत्तर ईस्वी में लाहौर के बादशाही मस्जिद को बनवाया। सोलह सौ अठहत्तर ईस्वी में बीबी का मकबरा बनवाया। अपनी पत्नी रबिया दुर्रानी की स्मृति में बनवाया था बीबी का मकबरा। औरंगजेब ने दिल्ली के लाल किले में मोती मस्जिद का निर्माण कराया। तो ऑप्शन में मोती मस्जिद था, इसका राइट आंसर हो जाएगा मोती मस्जिद। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि उत्तरी अमेरिका को यूरोप से कौन सा महासागर अलग करता है? तो अटलांटिक महासागर जो है वो उत्तरी अमेरिका को यूरोप से अलग करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि अमित्रघात के नाम से किसे जाना जाता है? तो फ्रेंड्स बिंदुसार को जो है अमित्रघात के रूप में जाना जाता है। मौर्य राजवंश के राजा थे जो चंद्रगुप्त मौर्य के पुत्र थे। बिंदुसार को अमित्रघात, सिंहसेन, मद्रसार और अजातशत्रु, वरिसार, इन सब नामों से जाना जाता है। बिंदुसार जो है वो महान मौर्य सम्राट अशोक के पिता थे। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि टोक्यो ओलंपिक में भारत ने कुल कितने कांस्य पदक जीते? तो टोक्यो ओलंपिक में भारत ने टोटल चार कांस्य पदक जीते थे। भारत ने टोक्यो ओलंपिक में एक गोल्ड, एक गोल्ड, चार कांस्य और दो सिल्वर मेडल जीते थे। इसके साथ भारत पदक तालिका में कौन से स्थान पर था? अड़तालीसवें स्थान पर था। तो टोटल सात मेडल भारत ने टोक्यो ओलंपिक में जीते थे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि दिल्ली सल्तनत का पहला शासक कौन था जिसे गाजी की उपाधि दिया गया?
तो इसका राइट आंसर था गयासुद्दीन तुगलक। गयासुद्दीन तुगलक दिल्ली सल्तनत का पहला शासक था जिसे गाजी की उपाधि धारण की। इसके अलावा गाजी की उपाधि बाबर को मिला और अकबर को। बाबर को कब मिला? खानवा के युद्ध में जीत के बाद बाबर को गाजी की उपाधि दी गई और हेमू को मारने के बाद अकबर को गाजी की उपाधि दी गई। तो सबसे पहला जो शासक था वो गयासुद्दीन तुगलक था। इसके अलावा बाबर को और अकबर को गाजी की उपाधि मिली। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि जनगणना 2011 के अनुसार सबसे अधिक जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? तो इसका राइट आंसर था उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि भारत और श्रीलंका के बीच कौन सा महासेतु है? तो इसका राइट आंसर होगा राम सेतु। ध्यान दीजिएगा, मन्नार की खाड़ी और पाक जलसंधि जो है वो भारत और श्रीलंका को अलग करती है। अगला क्वेश्चन था कि ग्राम पंचायत के बारे में संविधान के कौन से अनुच्छेद में वर्णन किया गया है? तो इसका राइट आंसर है अनुच्छेद 243। अनुच्छेद 243 ए से लेकर अनुच्छेद 243 ओ तक जो है ग्राम पंचायत के बारे में बताया गया है। भारतीय संविधान के भाग फोर में अनुच्छेद 40 में ग्राम पंचायत के गठन और उनकी शक्तियां को बताया गया है, लेकिन ये संवैधानिक दर्जा इनको नहीं मिला था। ध्यान दीजिएगा, तिहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे से जो है ग्यारहवीं अनुसूची और भाग नाइन व अनुच्छेद 243 में 16 कानून व 29 कार्यों का वर्णन किया गया है। तो इसका राइट आंसर होगा क्या? अनुच्छेद 243। क्या है इस क्वेश्चन है कि ग्राम पंचायत के बारे में संविधान के कौन से अनुच्छेद में वर्णन किया गया है? तो इसका राइट आंसर होगा अनुच्छेद 243। अनुच्छेद 40 में पंचायत के गठन की बात कही गई, लेकिन इसको संवैधानिक दर्जा नहीं मिला।
कल तो कल रात में डाले थे।
बाद में इसको तिहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे के द्वारा ग्यारहवीं अनुसूची जोड़ी गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओलंपिक में भारत की तरफ से निशानेबाज में स्वर्ण पदक किसने जीता है?
कमेंट आया।
तो अभिनव बिंद्रा जो है वो अभी
वेल डन।
तक हुए ओलंपिक में निशानेबाज में स्वर्ण पदक जीते। निशा गांधी नृत्य महोत्सव भारत के किस राज्य में मनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर होगा केरल। इसके आगे हम देखते हैं कल के कुछ क्वेश्चन जो छूट गए थे। क्वेश्चन है कि यामिनी कृष्णमूर्ति का संबंध किस शास्त्रीय नृत्य से है? तो इसका राइट आंसर है भरतनाट्यम और कुचिपुड़ी। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि वैदिक काल में राजा अपनी प्रजा से कितना कर वसूलता था? इसका राइट आंसर है one by six. Next question पूछा गया था कि गांधी जी के साथ किसने नमक सत्याग्रह का नेतृत्व किया था? तो सरोजिनी नायडू जो थी वो गांधी जी के साथ नमक सत्याग्रह का नेतृत्व किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि आईपीएल 2021 में सबसे अधिक रन बनाने वाली टीम कौन सी थी? तो उस टीम का नाम था आरसीबी, जिन्होंने दो सौ तिरसठ रन बनाए थे पाँच विकेट पर। किसके खिलाफ? पुणे वॉरियर्स के खिलाफ। अगला क्वेश्चन था कि बराक ओबामा की ऑटोबायोग्राफी पुस्तक का क्या नाम था? तो इसका नाम था ए प्रॉमिस लैंड।
नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि झूम कृषि को किस देश में कोनको के नाम से जाना जाता है? तो वेनेजुएला में जो है झूम कृषि को कोनको के नाम से जाना जाता है। सागा दाव त्यौहार कौन से राज्य में मनाया जाता है? तो सिक्किम में जो है सागा दाव त्यौहार मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि 2011 की जनगणना के अनुसार केरल की साक्षरता दर साक्षरता दर कितने प्रतिशत रही? तो 94 परसेंट। ध्यान दीजिएगा, देश की साक्षरता दर जो है वो चौहत्तर दशमलव जीरो चार परसेंट है। पुरुष का 82.14 और महिला का 65.46। नेक्स्ट था कि मार्च 2022 में IRDAI के नए अध्यक्ष के पद पर किसे नियुक्त किया गया? तो इसका राइट आंसर है देवाशीष पांडे। नर्मदा नदी किस राज्य में बहती है? तो गुजरात और मध्य प्रदेश में जो है नर्मदा नदी बहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति जो है वो प्रधानमंत्री की नियुक्ति करते हैं। किस अनुच्छेद के तहत चौदह वर्ष से कम आयु के बच्चों को मजदूरी करवाना प्रतिबंधित है? तो आर्टिकल 24 के तहत जो है चौदह वर्ष से कम आयु के बच्चों को मजदूरी करवाना प्रतिबंधित है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks for watching.